एक मैडम हिस्ट्री की क्लास की शुरुआत करती हैं और उसके बाद एक लड़की उनको क्लास के बीच में खड़ी हुई दिखती है। मैडम कहती हैं कि बेटा तुमको सीट नहीं मिल रही है क्या? और उसके बाद शायद लड़की ने उनको कहा होगा, नहीं मैडम। और उसके बाद मैडम उस लड़की को कहती हैं कि यहां पर थर्ड बेंच पर आकर बैठ जाओ। तभी पीछे से एक लड़का कहता है कि मेरे पास भी जगह खाली है, आकर मेरे पास बैठ जाओ। और उसके तुरंत बाद तपाक से मैडम कहती हैं कि अगर तेरी बहन को कोई ऐसे बोलेगा तो तुझे कैसा लगेगा। पूरा क्लास जोर से ठहाके मार के हंसने लगता है और उसके बाद लगता है कि मैडम एकदम गुस्से में आकर उस लड़के को डांटेंगी और बहुत सारा सुना देंगी। लेकिन मैडम ने जो तर्क दिया, मैडम ने जो बातें कही और मैडम ने जो इस वाक्य को उदाहरण से समझाया, वो वाकई में इतना शानदार है कि सोशल मीडिया पर मैडम का साढ़े तीन मिनट का एक वीडियो खूब वायरल हो रहा है। उसमें पहले लड़की को मैडम कहती है कि तुम थर्ड बेंच पर आकर बैठ जाओ और उसके बाद एक लड़का पीछे से कहता है कि तुम मेरे पास आकर बैठ जाओ। तब तक मैडम कहती है कि अगर तुम्हारी बहन को कोई ऐसा कहेगा तो तुमको कैसा लगेगा। उसके बाद पूरा क्लास हंसता है, मैडम पीछे मुड़ती है और अचानक एक तीन मिनट का भाषण देती है। वो भाषण इतना सुंदर है कि हमको लगा कि यहां पर आकर सुना दिया जाए। मैडम कहती हैं कि देखिए, कर्मा रिटर्न्स बैक वाला जमाना चल रहा है, जो आप करेंगे आपके साथ वही होगा। और उसके बाद मैडम कहती हैं कि अगर आज तुमने इस लड़की को कहा है कि मेरे पास आकर बैठ जाओ, तो हो सकता है कि कल को तुम्हारी बहन को कोई बोलेगा कि तुम मेरे पास आकर बैठ जाओ, कल को तुम्हारी मां को कोई बोलेगा कि तुम मेरे पास आकर बैठ जाओ। वीडियो इतनी तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है कि क्या कहा जाए। लोग एकदम से उस मैडम की सराहना कर रहे हैं, कह रहे हैं कि अगर शिक्षक ऐसे समझाए तब दुनिया के सारे बच्चे समझ जाएंगे। मैडम उसमें एक वीडियो एड का जिक्र करती हैं। वो कहती हैं कि वीडियो एड में दिखाया गया था कि एक लड़का सीटी मारता रहता है बार बार एक औरत को देखकर, वो औरत परेशान हो जाती है। वो औरत जब अपने घर जाती है तो उसका बेटा भी सीटी मारता है और उस औरत को लगता है कि जैसे मुझे उस लड़के से दिक्कत है जो मुझे देखकर सीटी मारता है, वैसे ही मेरा बेटा सीटी मार रहा है, तो हो सकता है कि इसको भी किस, किसी चीज का दिक्कत हो जाए, किसी और को इसके सीटी से दिक्कत हो जाए। और मैडम बहुत ही आसानी से पूरे क्लास वालों को यह समझा रही थी कि कैसे कर्मा रिटर्न होता है और आप अगर कोई काम, कोई गलत काम किसी और के साथ करते हैं तो आपके साथ भी वो जरूर होगा और होना ही है। मैडम कहती हैं कि आप दूसरे के साथ वैसा व्यवहार करिए जैसा कि आप अपने लिए चाहते हैं। मैडम कहती हैं कि अगर आप, आप आज आपने किसी की बहन को छेड़ दिया, किसी की बहन को देखकर, किसी लड़की को देखकर आपने कुछ गलत टिप्पणी कर दी, तो ऐसा मत सोचिए कि आपके बहन के साथ कोई नहीं करेगा। उन्होंने कहा कि हो सकता है कि आपकी बहन छोटी हो, हो सकता है कि आपकी मां ज्यादा बाहर नहीं निकलती हो, लेकिन अगर आपने कोई गलत काम किया है तो आज, कल या परसों या एक साल के बाद वो काम आपके साथ भी होगा और आपको उस वक्त समझ आएगा कि जब आपने वो काम किया था तब सामने वाले को कितना बुरा लगा था।
Twitter पर, Facebook पर, Instagram पर, हर सोशल मीडिया के साइट पर बबीता मैडम का ये वीडियो एकदम से वायरल है। ऊपर लिखा हुआ है history class by Babita ma'am. इससे ये मालूम पड़ता है कि मैडम हिस्ट्री की शिक्षिका है, लेकिन मैडम का वो तीन मिनट का भाषण जिसमें वो समझाती हैं कि आपको किसी के साथ कुछ भी गलत नहीं करना है वरना आपके साथ भी गलत हो जाएगा, वो जबरदस्त तरीके से वायरल हो रहा है। एक लड़का जो किसी लड़की को कहता है कि तुम मेरे पास आकर बैठ जाओ, मैडम तपाक से कहती है कि अगर तुम्हारी बहन को ऐसे कोई बोलेगा तो क्या तुमको अच्छा लगेगा। और उसके बाद वो तीन मिनट का भाषण जिसमें मैडम ये समझाने का प्रयास करती हैं कि आप एक समाज का निर्माण कर रहे हैं और आपका समाज कैसा होगा ये आप तय करते हैं। और उसके बाद पूरा क्लास एकदम शांत होकर मैडम की बातों को सुनता है और अब लोग भी इस पर अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं, कह रहे हैं कि ऐसी मैडम होगी तो वाकई में समाज बदल जाएगा। अगर किसी बच्चे को डांट कर या पीट कर समझाया जाता तो हो सकता है कि वो नहीं समझता, लेकिन मैडम ने जिस तरीके से बच्चों को समझाया, मैडम ने जो उदाहरण देकर बच्चों को समझाया, वो वाकई में लाजवाब था। और उसके बाद इस वीडियो का मैसेज, उसके बाद बबीता मैडम के द्वारा दिए गए भाषण का मैसेज ये था कि आप किसी लड़की को छेड़िए मत। उसमें मैडम एक लाइन भी कहती हैं कि बेटियों को जितना शिक्षा, जितना अटेंशन लोग घर वाले देते हैं, उससे दो गुना ज्यादा बेटों को देना चाहिए, क्योंकि ज्यादातर केसों में देखा गया है कि लड़के ही कुछ गलत करते हैं और ऐसा अगर वो करते हैं तो उनको ये बात समझाने की जरूरत है कि आप लोग ऐसा ना करें। बाकी बबीता मैडम ने वाकई बहुत अच्छी और शानदार बात कही है। आपकी इस पर क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।